11 अगस्त को दैनिकभासकर.com ने देश के चार बड़े मंदिरों पर की एक्सक्लूजिव पड़ताल जानना चाहा के हमारे दिये दान का इन मंदिरों में कैसे होता है इस्तिमाल चौकाने वाले तथे सामने आए तिरुपती तिरुमाला, सिध्धिविनायक, शेड़ी साई बाबा और काशी विश्वनात मंदिर की आज संपत्ती एक लाख 32,000 करोड रुपाई की है यानि देश के सबसे अमीर शक्स से भी ज्यादा दौलत इन मंदिरों में पाँच लाक श्रत धालू, आठ करोड का चड़हवा रोजदान करते हैं इसमें से महस दो फीसदी चड़हवा ही भगवान पर खर्च होता है 40 पितिशत रकम, बहंत, पुजारियों और बाकी सैलरी में खर्च हो जाती है बचे हुए पैसे सरकार की जेब में चले जाते हैं सबसे पहले दैनिक भासका.डाट कॉम ने मंदिरों की 9000 पेज की ओडिट रिपोर्ट के जरिये जनता तक ये बात पहुचाई मंदिरों के पांस इस अकूत खजाने से 500 साल तक फ्री में पेट्रोल भराया जा सकता है और श्री श्री रवी शंकर ने भी दैनिक भासकार.डाट कॉम के इस सवाल को सही खरार दिया और लोगों से अपील की कि मंदिरों में दान न दें हमारी ये मुहिम नेशनल मीडिया पर भी सुर्खिया बनी Zee News, India TV, India News ने इस सवाल को प्राइम टाइम में उठाया और पूरी सिष्टी का रचीता परमात्मा है उसको मेरे चड़ावे की कोई जुरूत नहीं है वेदों में साफ आया है न तस्य प्रतिमास्ती यस्य नाम महत्यशा मुद्दा आस्था का नहीं हमारी मेहनत की कमाई के जाया चले जाने का है सवाल आम पबलिक की जेब से जुड़ा है लिहाज़ा सोशल मीडिया में भी ये मुद्दा ट्रेंट करने लगा दैनिक भासकर डाट कॉम के मंदिरों में न दान करने की मुहिम पर एक लाख चालीस हजार से जादा लोगों ने कमेंट किये और बुलन दावाज में दान की बजाए अनात बच्चों पर पैसा खर्च करने का सुझाब दिया तकरीबन 70 फीसदी लोगों की यही राय है इस विडियो का मकसद महज इतना भर है कि दान करने से पहले सोच ले ये पैसा किसी के एशो आराम का हिस्सा बनेगा या किसी मजलूम को दो वक्त की रोटी नसीब कराएगा